स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing video, जिधर भाई आया है, कुछ ना कुछ लेकर ही आएगा, कुछ ना कुछ करा के जाएगा और FR में एग्जाम्पशन की जिम्मेदारी भी लेकर जाएगा। तो भाई आया है, सब करा के जाएगा। इसी बात को प्रूव करने के लिए आपके लिए लाया वो शानदार 8 डे Revision Planner। ठीक है, आपको पता होगा मैंने कुछ शायद एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने पहले शायद आपको FR का 12 डे प्लानर भी शेयर किया था। वो किसके लिए होता है सर? वो होता है जो इंसान फर्स्ट रिवीजन कर रहा होता है उसके लिए। मतलब अभी FR किए वो उसको छः महीना, आठ महीना, साल भर हो, हो चुका रहता है, तो उसके लिए 12 डे प्लानर होता है। अब ये किसके लिए 8 डे प्लानर? अब ये दो टाइप के बच्चों के लिए है। प्लीज ध्यान से सुनना किसके लिए है, वरना आप सुनोगे नहीं किसके लिए है और फिर हल्ला मचाओगे सर मेरा FR 8 दिन में हुआ ही नहीं। तो <laughs> सही प्लानर सही इंसान को यूज करना बहुत जरूरी है। ठीक है, अच्छा किसके लिए वो बताओ, उसके पहले सब्सक्राइब के बिना सुनोगे? और रे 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 रे, पहले सब्सक्राइब करना फिर सुनना। उसके अलावा ये प्लानर मैं मेरे Telegram पे शेयर कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, ज्वाइन करो, फिर डाउनलोड करो। तो इसका प्रिंट लेके रख लेना, because इस प्लानर के नीचे मैंने एक वो भी दे रखा है आपको, उसको क्या बोलते हैं, ट्रैकर, है ना, उसको भी डिस्कस करूंगा कैसे यूज करना है आपको। एनीवेज इधर आ जाओ। हाँ, तो अब हम थे प्लानर 8 दिन वाला किसको यूज करना है, जो इंसान अपना FR का सेकेंड रिवीजन करेगा। मैं एग्जाम के पहले वाले रिवीजन की बात नहीं कर रहा हूँ, <laughs> सेकंड रिवीजन मतलब अभी सितंबर में या अक्टूबर फर्स्ट में कभी तो करोगे ना वो वाला। या फिर या फिर या फिर कुछ ऐसे बच्चे होते हैं ना जिन्होंने क्लास जस्ट अभी कंप्लीट की है, जैसे वो रिजल्ट आया बेचारे क्लियर नहीं कर पाए तो क्लास लेट ली, और फिर लेट क्लास खत्म करने के बाद FR को कितना रिवाइज करने का टाइम दे, तो ये 8 डेज चल जाएगा उनके लिए। मतलब जिन्होंने अभी लेटेस्ट में क्लास देखी है, क्योंकि जिसने लेटेस्ट क्लास देखी है ना उसको चीजें रिकॉल लेते हैं ना माइंड के अंदर, तो वो ये यूज कर सकता है 8 दिन वाला, बराबर। तो 8 डेज में आपको FR को किस तरीके से करना है, मैंने हर डे का आपको टारगेट दे रखा है और हर डे का आपको ड्यूरेशन दे रखा है। आपके पास टाइम का कंस्ट्रेंट चल रहा है तो आप इसको थोड़ा सा कंसेस, कंप्रेस करके 7 डेज में भी ला सकते हो, वो आप अपने हिसाब से फिर प्लान कर लेना उस चीज़ को, बराबर। तो ये बात ध्यान रखना, मैंने हर डे वाइज आपको टॉपिक दे रखा है, ड्यूरेशन का टाइम दे रखा है। इतना समय एक एवरेज समय होता है। अब ऑफकोर्स किसी बच्चे का सपोज ए इंडिया 16 बहुत अच्छा है तो उसका तीन चार नहीं तीन घंटे में हो जाएगा। किसी का सपोज इंडिया 36 थोड़ा वीक है तो उसको साढ़े तीन नहीं शायद 4 घंटे लग जाएंगे, तो वो हल्का फुल्का ऊपर नीचे होएगा, बट मोटा मोटी आपके टारगेट होना चाहिए। और अगर ये प्लानर आप शिद्दत से फॉलो करोगे ना, it is tried and tested, मैं बहुत समय से प्लानर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर जो इंसान अच्छे से पढ़ा पढ़ रखा है, पहले पहले अच्छे से पढ़ रखा है, रिवाइज कर रखा है, नोट्स बना रखे, तो उसका इतने समय में हो जाता है। या तो सेकेंड रिवीजन या फिर जिस बच्चे ने क्लासेस लेटेस्ट देखी है उसके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। प्लीज ध्यान रखना जब आप ये प्लानर फॉलो कर रहे हो, मैं 12 घंटा आप मिनिमम पढ़ोगे मान के चलता हूँ। सर 12 घंटा, ए एग्जाम है 1.5 महीने में भाई, इतना तो पढ़ोगे ना, <laughs> तो ऐसा मत मानना 12 घंटा कैसे पढ़ेंगे, उतना पढ़ना ही पड़ेगा, बराबर। और एक प्रण लेके प्लानर फॉलो करना कि ये टारगेट अचीव किए बिना सोऊंगा नहीं मैं।
टारगेट अचीव करना है मतलब करना है, ठीक है। और मैंने एकदम फुर्सत से आपको टाइम दे रखा है हर चीज़ के लिए, ठीक है। तो ऐसा day one, day two, day three, day four, day five, day six, day seven, day eight तक का प्लान आपके पास है पूरा आठ दिन का। इसमें लास्ट डे में आपके पास one zero one, one one three analysis, common pool, common pool ये उन बच्चों को समझेगा जो मेरे से पढ़ते हैं, ठीक है। उसके अलावा एथिक्स और टेक्नोलॉजी, इसके लिए भी टाइम दे रखा है दो घंटा, ठीक है। और बफर भी दे रखा है, कल को जाकर एक आध टॉपिक अगर किसी दिन में आपका नहीं हुआ तो टेंशन मत लेना, बफर यूज़ कर लेना, ठीक है। और अगर आपने फर्स्ट रिवीजन में मॉक टेस्ट नहीं दिया है तो यहाँ एक डे नाइन पे आप मॉक टेस्ट डाल दोगे ना तीन घंटे का, तो मजा आ जाएगा। मतलब सुबह उठो, मॉक टेस्ट दो, खुद इवैल्यूएट करो, मजा ही आ जाएगा आप लोग को, ठीक है। तो ये भी आप इसमें डाल सकते हो। अब एफ आर कब से शुरू करना है वो आपकी मर्जी है, if you want to start now कभी भी करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने एफ आर अभी रिसेंटली पढ़ा है तो you can skip this plan. Recent मतलब अभी सितंबर में आपने पढ़ा है तो फिर आपका ये प्लान होगा कि शायद मैं भी एग्जाम के पहले देखूंगा, वो अलग बात है। बट अगर आपने अभी रिसेंटली एफ आर नहीं पढ़ा है तो काफ़ी लोग स्टंट मारते हैं कि मैं एग्जाम के पहले दस दिन दूंगा और एफ आर करूंगा। वो मत करना यार, दस दिन तभी देने से अच्छा अभी आप छः सात दिन दो और बाद में आप चार पाँच दिन दो, that is a much better plan plan, ठीक है। तो प्लीज़ वो ध्यान रखना। तो ये आपके लिए प्लानर यूजफुल हो सकता है। उसके अलावा जब आप रिवाइज करोगे, अगर कोई टॉपिक के आपको रिवीजन में दिक्कत आती है, मेरे इसी यूट्यूब पे जाओ, आपको एक प्लेलिस्ट दिखेगी, बराबर, मेरे रिवीजन की प्लेलिस्ट बनी हुई है पूरी की पूरी, वहां जाके वो टॉपिक बढ़िया से रिवाइज करो और फिर सेल्फ करने के लिए आ जाओ, ठीक है। देयर विल बी टॉपिक्स जो आपको लगे कि आपको रिकॉल नहीं हो रहा है, इट इज़ नॉर्मल, बट उसको टेंशन मत लेके बैठना, ठीक है। उसके लिए रिवीजन देखना, आपको चीज़ें पक्का पक्का रिकॉल हो ही जाएगी, तो टेंशन मत लेना वो सब चीज़ों का। उसके अलावा ये जो पॉइंटर्स दिए मैंने एक बार पढ़ लेना भाई, ये समझ में आएगा आपको रिवीजन वीडियो यूज़ करोगे तो कैसे करना है, टाइम कितना लगना चाहिए वगैरह वगैरह। उसके अलावा एक ट्रैकर भी दे रखा है मैंने आपको। अब ये ट्रैकर क्या है, अब आपने टारगेट तो कर लिया, एक दिन में इतना होना चाहिए, इतने टाइम में होना चाहिए, लिखना कि ये कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ और कितना समय लगा। मान लो मैंने इंडेस वन को फोर्टी फाइव मिनट्स दे रखे थे, आपने सपोज मान ले मान लो जल्दी हो गया आपका थर्टी मिनट्स में हो गया, तो लिखना, ये लिखना पता है क्यों जरूरी है, क्योंकि जब आप एग्जाम के पहले वापस से पाँच दिन दोगे, उसका प्लानर भी आपको मैं ही शेयर करूंगा कि एग्जाम के पहले फाइव या फाइव पॉइंट फाइव डेज जो भी आप दोगे उसमें कैसे रिवाइज करना है, उसका प्लानर भी मैं ही लाऊंगा, सब मैं लाऊंगा, बस फॉलो अप कर लेना। तो ये जो टाइम आप लिखोगे वो उस समय बड़ा काम आने वाला है, बिकॉज जितना समय आपको अभी लगा है एग्जाम के पहले उसका आधा समय आपको लगने वाला है, ठीक है। तो अगर आपका अभी एट, एट पॉइंट फाइव डेज में इफेक्टिवली एफ आर कंप्लीट हो जाता है तो एग्जाम के पहले आप एकदम निश्चिंत रहना, चार साढ़े चार पाँच दिन में आपका आराम से हो जाएगा, ठीक है। और एक और चीज़ लास्ट में आपको एक बोनस टिप देना चाहूँगा, जब अभी एफ आर रिवाइज कर रहे हो, काफ़ी लोग पता है क्या करते हैं, ऐसे रिविजन वीडियो देखा, कंसेप्ट ऊपर से देख लिए, सोल्यूशन के पन्ने पलट लिए, बोलते हो गया सर।
क्वालिटी मैटर्स, ठीक है। जब भी, भी आप अभी रिवाइज कर रहे हो, सारे क्वेश्चन नहीं तो एटलीस्ट एलडीआर क्वेश्चन को आप लिख के प्रैक्टिस करोगे। करना है मतलब करना है। एकदम ही टाइम का क्रंच चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, फर्क नहीं पड़ता भाई, वो तुम्हारा ऊपर ऊपरी रिवीजन से पास नहीं होने वाले तुम लोग, लिख के प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। तो सारे एलडीआर नहीं तो एटलीस्ट 50-60% एलडीआर क्वेश्चन लिख के करना। मतलब आपने फर्स्ट रिवीजन में किया रहेगा प्रैक्टिस, उसके बाद आपने मार्क किया रहेगा ना कौन से क्वेश्चन में ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो एटलीस्ट जो एकदम बड़े बड़े एकदम डिफिकल्ट क्वेश्चन उसको लिख के करो। जो एलडीआर में आपको लगता है कि ये तो बेसिक है तो रेफर का तो चलेगा, मतलब करीबन इस रिवीजन के अंदर भी आपके डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन लिख के प्रैक्टिस होने चाहिए। एग्जाम में it is not a oral test, it is a written test. आपको लिखने को नहीं आएगा, मैं बता रहा हूँ। आपको ऐसा लगेगा कि आपको आ रहा है बट हाथ नहीं चलेगा फिर। वो हाथ चलने के लिए अभी लिख के प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, जो आप करोगे मुझे पता है। बस डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि इस पर कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, ठीक है। और जब आप अभी रिवाइज करोगे, इट इज़ पॉसिबल कि आपके दो चार टॉपिक वीक है, उसको स्ट्रॉन्ग करने का ट्राई करना। फिर भी नहीं हो पा रहे तो उसको लेकर स्ट्रेस मत लेना। हंड्रेड परसेंट सिलेबस में से अगर आपने नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट सिलेबस अच्छे से कर रखा है, आपके कंट्रोल में है, तो वो फाइव परसेंट सिलेबस को लेकर अपने बाकी सौ परसेंट को डाउट मत करना। You will do good in exams, don't worry about it, पर स्ट्रेस मत लेना, ठीक है। तो ये प्लान आप यूज़ कर सकते हो। Of course you can adjust it as per your own convenience. किसी को छः दिन सात दिन देना है तो थोड़ा कंप्रेस करके अपने हिसाब से कर लो, बट मैंने आपको एक रफ आइडिया दे दिया कैसा क्या होना चाहिए, ठीक है। तो I hope this was helpful. अगर पसंद आए तो मुझे बताना आप एफ आर कब रिवाइज करने वाले हो और एफ आर में एग्जामिनेशन लाओगे कि नहीं लाओगे, प्रॉमिस करोगे क्या कमेंट सेक्शन में। तो अगर यहाँ तक देखा है, एक प्रॉमिस कर दोगे कमेंट में कि सर एफ आर में एग्जामिनेशन पक्का लाएंगे, क्योंकि देखो मैंने, मैं प्रॉमिस करता हूँ भाई आया है एग्जामिनेशन दिलवा के जाएगा। अब आपका एग्जामिनेशन लाना जरूरी है ना भाई मेरा प्रॉमिस फुलफिल होने के लिए, तो प्रॉमिस कर देना। उसके अलावा ऐसे ही जो काम की चीज़ें इसी चैनल पर लाता रहूँगा, सब्सक्राइब कर लेना, पसंद आ लाइक कर लेना, और अकेले अकेले मत यूज़ करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, ठीक है। चलो तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.